Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं पल्लवी और आज एक मज़ेदार रेसिपी के साथ आपका स्वागत करती हूं। तो आइए चलते हैं, रेसिपी स्टार्ट करते हैं और वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें ताकि आपसे कोई इंग्रेडिएंट या स्टेप मिस ना हो। तो रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले मैंने 180 ग्राम soya chunks लिए हैं और इसे मैंने गर्म पानी में भिगो दिए हैं करीब आधे घंटे के लिए। इसके बाद मैंने यहाँ 1 इंच अदरक ग्रेट करके ले लिया है। 7 से 8 लहसुन की कलियाँ मैंने बारीक कट कर ली है। 2 स्टिक मैंने करी लीव्स के लिए हैं, 2 साबुत लाल मिर्च लिए हैं और 3 हरे मिर्च को मैंने इस तरह से स्लाइसेस में कट कर लिए हैं। स्पाइसी आप ज़्यादा खाते हैं तो थोड़ा और मिर्च ऐड कर सकते हैं। अब soya chunks आधे घंटे हो चुके हैं तो इस तरह से अच्छे से स्क्वीज़ करके सारे soya chunks को निकाल लेंगे। और ध्यान रहे इसे गर्म पानी में ही डालें। इस तरह से मैंने सारे soya chunks को स्क्वीज़ करके निकाल लिया है। अब करीब 1.5 चम्मच मैंने इसमें लहसुन का पेस्ट ऐड किया है। इसके बाद 1 चम्मच अदरक ऐड कर रही हूँ मैं, और जो बचे हुए अदरक हैं वो टॉस करने में हम इस्तेमाल करेंगे। इसके बाद नमक ऐड करेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं। तो करीब 1 चम्मच मैंने इसमें नमक ऐड किया है। इसके बाद 1 चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। 1 चम्मच मैं गरम मसाला पाउडर ऐड कर रही हूँ और आधी छोटी चम्मच मैंने हल्दी पाउडर ऐड की है। आधी छोटी चम्मच मैंने काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे। इसके बाद 2 चम्मच मैंने दही ऐड की है। आप देख सकते हैं दही बिल्कुल बहुत ज़्यादा लूज़ नहीं है, थोड़ा सा थिक ही है, बिल्कुल हंग कर्ड भी नहीं है, बट नॉर्मल दही होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा लिक्विड ही नहीं रहे। तो अब इसे अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। मिक्स करने के बाद मैं इसमें कॉर्नफ्लावर ऐड कर रही हूँ। कॉर्नफ्लावर करीब मैंने 3 चम्मच ऐड किया है और 2 चम्मच मैं इसमें चावल का आटा ऐड करूँगी। इससे काफ़ी अच्छा क्रिस्पीनेस आ जाता है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बेसिकली आपको सारे soya chunks को अच्छे से कोट करना है, क्योंकि आपको पता ही होगा ये काफ़ी सारा, अगर आप डायरेक्ट इसे फ्राई करते हैं तो काफ़ी सारा ये ऑयल एब्जॉर्ब कर लेगा, इसलिए आप ऊपर से इसे कोट ज़रूर करें। अगर इतने में आपका कोट नहीं हो रहा है soya chunks तो और चावल का आटा या कॉर्नफ्लावर आप ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया है। अब इसे साइड में रख लें। अब चलते हैं टॉस करने की तैयारी कर लेते हैं पहले। तो मैंने एक छोटा चम्मच बिल्कुल 1 पिंच के बराबर कलर लिया है, ये ऑप्शनल है। अगर आप कलर अवॉइड करना चाहते हैं तो इसकी जगह काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर भी आप ले सकते हैं। इसके बाद मैं इसमें दही ऐड कर रही हूँ। दही करीब मैंने 4 चम्मच लिया है। कलर मैंने इसलिए ऐड किया है क्योंकि जो भी 65 की रेसिपीज़ होती हैं उसमें फूड कलर डलता है।
इसके बाद 2 चम्मच मैं रेड चिली सॉस ऐड कर रही हूँ और 2 चम्मच मैंने टोमेटो केचप ऐड किया है। अब इन सबको हमें अच्छे से मिक्स कर देना है। मिक्स इस तरह से करें कि इसमें लम्स बिल्कुल भी ना रहे। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। और अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव के साथ ज़रूर शेयर करिए मज़ेदार चटपटी सी रेसिपी, ताकि वो भी soya 65 की रेसिपी घर पे ट्राई कर सकें। तो इधर मैंने तेल गरम कर लिया है कढ़ाई में। तेल को इस तरह से पूरी कढ़ाई में स्प्रेड कर दें और इसके बाद जो हमने soya chunks को मैरिनेट करके रखा था वो इसमें डाल देंगे। अब हमें इसे फ्राई करना है। फ्राई बिल्कुल हाई फ्लेम पे करेंगे। और मुझे कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बताइए कि किस किस को soya chunks बहुत ज़्यादा पसंद है। और बहुत ही मज़ेदार और चटपटी रेसिपी है, तो एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें घर पे। मैं स्टेप बाय स्टेप इसलिए बता रही हूँ ताकि जो बैचलर्स हैं या बिगनर्स वो भी इसे आसानी से घर पे बना सकें। अब आपको इसे तब तक टच नहीं करना जब तक कि नीचे से ही अच्छे से थोड़ा सा फ्राई ना हो जाए। तो अब इसे मैं इस तरह से टर्न कर दे रही हूँ क्योंकि नीचे से ये फ्राई हो चुका है। आप देख सकते हैं थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन हो चुका है ये। और बिल्कुल हाई फ्लेम पे आप इसे फ्राई करें। तो जब ये अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाए इसके बाद इस तरह से आप सारा ऑयल एक्सट्रैक्ट करके इसे निकाल लेंगे। और ज़्यादा परेशानी भी नहीं है, बहुत ही सिंपल और बेसिक इंग्रेडिएंट्स के साथ ये बनता है। तो एक बार आप बना के ज़रूर ट्राई करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हर कोई इस रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई कर सके। तो इस तरह से मैंने जितने मैरिनेट किए थे सारे soya chunks को फ्राई करके निकाल लेंगे। फ्राई बिल्कुल अच्छे से करें ताकि soya chunks जो है वो कच्चे ना रह जाएं, क्योंकि इसके बाद आपको सिर्फ टॉस करना है। तो इस टाइम ही आपको फ्राई करने में ही soya chunks को पका लेना है। ये देखिए अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुका है। आप चाहें तो ऐसे भी खा सकते हैं, बहुत ही मज़ेदार लगता है ये। इसके बाद मैं सेम कढ़ाई यूज़ कर रही हूँ टॉस करने के लिए। आप चाहे तो दूसरा पैन या कढ़ाई यूज़ कर सकते हैं। और जो भी एक्स्ट्रा ऑयल था वो मैंने निकाल दिया है। उसमें मैंने करीब 2 से 3 चम्मच ऑयल रखा है। तेल ऑलरेडी गर्म है तो इसमें 1 चम्मच लहसुन डालेंगे जो हमने बारीक कटा हुआ रखा था, और इसे हल्का सा सौटे कर लें, बहुत ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करना है। इसके बाद इसमें हरी मिर्च और लाल मिर्च डाल देंगे। इसके बाद मैं अदरक ऐड कर दे रही हूँ करीब 1 चम्मच, और जो करी लीव्स लिए थे हमने वो लास्ट में डालेंगे ताकि जो आपके करी लीव्स का कलर है वो बिल्कुल भी चेंज ना हो। बस 2 मिनट सौटे करें इस तरह से और फ्लेम को बिल्कुल लो पे रखें ताकि जो अब दही हम डालेंगे वो फटे नहीं और आपने जो मसाले डाले हैं करी लीव्स, हरी मिर्च, इन सब का भी कलर चेंज ना हो। और दही डालते आप इस तरह से इमीडिएट चलाते रहें ताकि दही आपकी फटे नहीं और दही बिल्कुल खट्टी ना लें, फ्रेश दही लें इसकी स्लरी बनाने के लिए।
तो जो भी बोल में एक्स्ट्रा लगे हुए थे वो मैं इस तरह से डाल रही हूँ उसमें। आप चाहें तो थोड़ा सा पानी डाल के भी इसमें वापस डाल सकते हैं, बहुत ज़्यादा नहीं, करीब 2 से 3 चम्मच आप एक्स्ट्रा डाल सकते हैं। अब इसे इस तरह से चलाते रहें बस, जब तक कि ऑयल रिलीज़ ना हो जाए। इसमें आधा चम्मच मैं नमक और ऐड कर रही हूँ, क्योंकि Soya chunks में भी हमने नमक ऐड किया है। तो इसे दही को अच्छे से आपको पकाना है ताकि जो भी मसाले आपने डाले हैं, अदरक, लहसुन, हरी मिर्च, लाल मिर्च, करी लीव्स, उन सब का फ्लेवर जो है वो ग्रेवी में आ जाए। तो आप देख सकते हैं कि साइड में धीरे धीरे ऑयल रिलीज़ हो चुका है। मैंने बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं डाला है, आप चाहें तो और ऑयल ऐड कर सकते हैं। उसके बाद Soya chunks इसमें डाल देंगे। Soya chunks डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लें और फ्लेम को हाई पे रखें और बस अच्छे से इसे ग्रेवी में टॉस कर लें। और बहुत ही चटपटी और मज़ेदार रेसिपी है। जब कभी गेस्ट आए या किसी ओकेज़न पे आपको कुछ नया बनाना हो तो एक बार इस तरह से बना के ज़रूर ट्राई करें। ज़्यादा झंझट भी नहीं है और बहुत ही डिलीशियस लगता है और बहुत ही यूनिक रेसिपी है, तो एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें। तो बस चटपटा मज़ेदार सोया 65 बन के रेडी है। एज ए स्टार्टर भी आप इसे सर्व कर सकते हैं। तो वीडियो अगर पसंद आया हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। अब चलते हैं सर्व करने के लिए। तो इस तरह से मैं एक प्लेट में सर्व कर रही हूँ और बहुत ही डिलीशियस, बहुत ही टेस्टी बना है। अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट और बाहर से क्रिस्पी। मैं अभी आपको दिखाती हूँ, ये देखिए कितना अच्छा सा ग्लेज आ रहा है इसके ऊपर और बहुत ही डिलीशियस बना है। तो एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हर कोई इस रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई कर सके। और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। तो वीडियो अगर पसंद आया हो या रेसिपी आपको पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। Thanks for watching.